वो है, वो क्रीडा करती है, तो मा का क्रीडा इस्ठली भी है का क्रीड के माई, सीता वर, लक्कर वर, यह सब क्या है, क्रीडा, मा जहां क्रीडा करती है, क्रीडा इस्ठली है, जहां विच्छरेज करती है, यह भिढ़ा रहे हैं, जहां मा बस्ती है एक क्रिडा और क्रिया दोनों के एक केंड्र हजारों वर्सों से रहे है कोई अभी के नहीं है काटकूट के बन लकड़ बन, सीता बन हजारों वर्सों एक क्रिया सक्टी का केंड्र है जिससे जीव और जगट का संचालन होता है जिस क्रिया सक्टी से क्रिया सक्टी को केंड्र है क्रिया योग के केंड्र है सीता बन, लकड़ बन, काटकूट के बन जहां पर देवता और देविट शक्टिया जिसे हम गाओं में भ्रवन करते हैं वैसे ये काटकूट के बनों में देवी जेटा और देविद शक्तिया ब्रोवन करती रही आज ही दहुत सारे स्थान मिल जाएंगे तो ने काटकूट के बन में लगकड बन में सीटा बन में असा का बन में और काट्पूट के बन में सिर्फ हमारे ही पूर्वज नी रहे हमारे ही गाउं नी रहे हम उसी गाम की बंदना करते चिंतन करते हैं क्यों मैहियों में नी रहे प्रभु कहा रहे बन में रहे और बन में रहे कर खुट को बन मासी बता दिया और बन में रहे कर मेरे प्रभु से राम ने जीना सिखा दिया बन में रहे बन में रहे रहे जिसे हमारे गाउं बन में रहे बन में रहे बन मासी प्रभु को आती प्रभिया है और वो तो खुद ही खुद बनवासी बोलते हैं बन मेरे रहे हैं कभी वो कामर गिरी से प्राथना करते हैं वही तो मेरे राम है जो गंगा और सरीयों का मान करते हैं कभी समाती का मान करते हैं वही तो मेरे राम है कभी मादा सहुरी के दूठे वेरों को खाते हैं और जाती पाती का भेड मिटाते हैं और प्रेम और सेवा का रिस्ता बठाते हैं कभी भी परमात्मा कुल और जाती को देखकर नहीं मिला प्रेम और सेवा को देखकर परमात्मा और इश्वर हर युक सदी में भक्त प्रेमी को बारं बार दिला सेवा को पूंद कर आज काटकूट काटकूट की सेवा निशकाम सेवा निशकाम फ्रेम आज दिखो थोड़ा सा परिक्रमा के पन से अलग थोड़ा सा ये भी तीर-थे चर्ट एक है लेकिन आज हम काट कूट के बनों में भवन करते करते काट कूट के अब इसको काट फूट बोले कि महिया का वो कंचन फूर बोले महिया का वो गाओं बोले कोसया का बोले कि देवकी का बोले कि असोडा का बोले लेकिन गाओं तुमागा है इसमें किसी बगार का कोई इसमें है और काट्टुक को एक ऐसा ग्यार्वय रूद्र का स्वरूप मिला परिक्वा वसी गेंगे ग्यार्वय रूद्र का बहुत सारा विग्र है हमने देखा होगा देश वर दुनिया में ग्यार्वा रूद्र मतलड अन्मांची मादाश है ना बहुत सारी विग्र है कल चुबा टाइम हम उसी इस्थान पर चलेंगे जहां दुनिया का सबसे अनोखा ग्यारवे रूठ का विग्रा है हमने अन्यांजी महाराज को तु बजा हाथ में पक्डे हुए दिखा होगा लेकिन पूरे भूम अंडल में ग्यारवाद उत्र जो है हाथ में शिवलिंग लिए खड़े होगे है अब दूप छोटी हो है है ना में काटकूट वाले है ना ऐसा उसको बोलते ओंखले श्वाता शिवलिंग लिए जब हमने पहली बार देखा तो हाथ में शिवलिंग लिए कहां लेके जा रहे है अब हाथ में है तो कहीं न कहीं लेकि जाए नहीं होंगे शिवलिंग रखा है हाथ में जुमने तो या फिर मों कहीं इस्थाबिद करोगे या फिर कहीं पूजन शिवलिंग शिव और शक्ति का उप्रतीक है शीवलिंग हमारा अस्तित्व का, ब्रह्मान्द के अस्तित्व का, शीव और शक्ति का, वो प्रतीक है, प्रभुराम ने भी शीव उपास्ता की है, हम भी करते हैं, शीवलिंग का हम ध्यान करते हैं, शीवलिंग का फूचन करते हैं, अब वो शीवलिंग हाथ में है, तो जित के अंदर जैसे ही तस्वीर आती है कि हाथ में कोई चीज है तो या फिर वो कहीं रखी जाएगी या कहीं लेके जा रहे होगी या फिर तुम कहीं लेके जाओगे या किसी स्थान पर तुम रखने के लिए तुमने उठाई होगी एसे ही काट्टोट में अप्रेश्व दाव में गयारवी रूद्र का एक रहश्वाई विग्रे है जो हमें क्रीता का ध्यान जिलाता है उस विग्रे में छिपा एक जीवत कस्थ्य है नर्वदा के पठ आए एक ऐसी आध्य शक्ति भगवती हमें डिगी है जिसका जल गर्व है नर्वदा का जल गर्व से ही शिवलिंग का निर्माण होता है और कोई शक्ति नहीं है जो शिवलिंग का निर्माण करती हो चिफ नर्वदा के जल रूती गर्वों में शिवलिंग का निर्मान होता है अब शिवलिंग का संबंद तो मा नर्वदा से है यह जगत भिख्यात है शिवलिंग का निर्मान मात एक शक्ति मा नर्वदा है जो अपने गर्वशे असन्थे शिविलिंगों का निर्माण करती चली जा रही है आज है शिविलिंग का निर्माण को मांगों अब शिविलिंग का संभद जो है ये जीवाद और फिर अपने d Astra के शंकर को रखती है और यहीं विख्याड है कि नर्मदा का हर एक कंकर शंकर के रूम में हो मानते हैं और फूचते हैं एक एक कंकर शंकर है दुआर पे शंकर है और गर्वसे शिविन का निर्माण ये भी एक रहिस में है हर कंकर को शंकर का है शिवनी का हर कंकर को क्या का शंकर शिवा अब शिवलिंग तो वो शक्ती का प्रतीत है शिव और शक्ती का प्रतीत है ब्रम्हान की प्रतीत का प्रतीत है हमारे अस्टिप्व का प्रतीत है और महादेव का पूजन जो है वो शिवलिंग के रूप में ही उनकी अराद्याव साथ अ मुक्ति प्रतीत है वो शिवलिंगर जिसका ना आदी हो ना अन्टा है महादेव का पून शृटक गोल्ग्रा का पूज़न में यह व्यॉता खिया गया और जो शिवलिंग का पूज़न करता है वो शिवर शक्ति दोनों की अराद्यां साल मैं अब दिप्य शिवलिंग का निर्माण मानरवदा के गर्भ से निकलते हैं और अपने द्वार पे शंकर को वो रखती है कंकर के रूप में दुनिया ने देखा कभी गुरू कभी आचारी के रूप में ग्यारा सुबस पहले वही शंकर आचारी के रूप में प्रगठ हुए जिसको आध्य गुरू शंकर आचारी के टे जिनोंने विश्व में धर्म, इस्थापना और धर्म जागरें और धर्म संस्कृती की भोजा, ठेराई और धर्म को इस्थापित किया शंकर को देखा कंकर के रूप में, शंकर को देखा गुरू के रूप में, आचारी के रूप में नर्वदा के द्वार प्रशंतर प्रत्यत्या है और शिवलिंग का अनवरत प्रगटी के रहे होता जा रहे है बनते जा रहे है और जिसको हम शीव कहते है शीव वो तत्वा है शीव वो सत्य है तो सत्य रूपी शीव को यह वही भगवती है सत्य रूपी शीव को प्रगट करती है शीव तत्वा है जो जीव जगट ब्रह्मांद का अस्तित्वा जिस तत्व से है वो शीव है शीव के बिना इस जीव जगट ब्रह्मांद का कोई अस्तित्वा नहीं है वो शीव है और शीव सक्च है जो जीव जिगत ब्रह्मान का आधार है वो ही सक्च है तो शीव मेरा अस्टिप है और शीव ही मेरा आधार है अब आधार इस रूम में